Hello everyone and welcome to SkillBUZZ Trainings. आज हम आपके लिए फिर से एक फैसिनेटिंग और काफ़ी इंफॉर्मेटिव वीडियो लेकर आए हैं five tricks for easier and faster learning के ऊपर। हम सभी को लाइफ में लर्निंग से रिलेटेड काफ़ी इश्यूज आते हैं। या तो हम स्लो लर्नर्स होते हैं या फिर हम लर्निंग तो कर लेते हैं, लेकिन हमारे रिजल्ट्स हमारे एक्सपेक्टेशंस के हिसाब से नहीं निकल पाते। तो इस वीडियो के एंड तक आते आते हम ऐसी चीज़ों को जानेंगे जिससे हम लर्निंग के उन टूल्स को मास्टर कर सकते हैं जो हम कहीं ना कहीं लैक कर रहे हैं और उससे हम फास्ट लर्नर्स बन जाएँगे। वीडियो शुरू करने से पहले I would request you all to subscribe our channel below and press the bell icon for further notifications. आप हमारे इंस्टाग्राम आईडी को भी फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए ट्रिक वन से शुरू करते हैं, जो कि है स्पेस्ड रेपिटेशन। स्पेस्ड रेपिटेशन से हम क्या समझते हैं? हमारे जो स्टडी सेशंस होते हैं उनके बीच में अगर हम कुछ टाइम इंटरवल्स को इंट्रोड्यूस करवाते हैं तो हमारा ब्रेन ऐसे ट्रेन हो जाता है कि जो भी इंफॉर्मेशन हम गैदर कर रहे हैं वो सीधा हमारे लॉन्ग टर्म मेमोरी में जाके स्टोर हो जाए। इस चीज़ को इम्प्लीमेंट करने के लिए एक डिजाइंड पैटर्न है जो कि हम अभी देखेंगे। मान लीजिए हमने इस वक्त कोई नई इंफॉर्मेशन गैदर की है। राइट आफ्टर लर्निंग हमारा फर्स्ट रेपिटेशन होना ज़रूरी है। सेकेंड रेपिटेशन हम उस चीज़ को पढ़ने के 15 टू 20 मिनट्स बाद करेंगे। थर्ड रेपिटेशन होना चाहिए 6 टू 7 आवर्स के बाद और फोर्थ रेपिटेशन होना चाहिए 24 आवर्स के बाद। याद रखिए कि अगर हम इस सीक्वेंस को फॉलो करते हैं तो हम कोई भी चीज़ को एक दिन के अंदर मेमोराइज कर सकते हैं बहुत ही जल्दी। और ज़रूरी नहीं है कि हर टाइम गैप पे आप पढ़ो ही, आप और भी कुछ चीज़ें अपने माइंड को डिस्ट्रैक्ट करने के लिए कर सकते हो। अगर हम ये चाहते हैं कि हमारे मेमोराइजेशन पीरियड को हम एक्सटेंड करें, यानी कि जो भी हम इंफॉर्मेशन गैदर कर रहे हैं उसको एक लंबे टर्म के लिए हम स्टोर करके अगर रखना चाहें तो हमारे पास एक उसके लिए भी पैटर्न है। फर्स्ट रेपिटेशन लर्निंग के तुरंत बाद होना चाहिए। सेकेंड रेपिटेशन 20 टू 30 मिनट्स के बाद। थर्ड रेपिटेशन होना चाहिए उस चीज़ को पढ़ने के 24 आवर्स के बाद। फोर्थ रेपिटेशन होना चाहिए 3 टू 4 वीक्स के बाद और लास्ट रेपिटेशन होना चाहिए 2 टू 3 मंथ्स के बाद। अगर हम इस पैटर्न को फॉलो करने में सक्सेसफुल हो जाते हैं तो हमारी कोई भी पढ़ी हुई चीज़ हम एक लंबे दौर के लिए अपने दिमाग में स्टोर करके रख सकते हैं। तो ये थी हमारी पहली trick. Trick number two, the sleep sandwich. अब जैसा ये साउंड कर रहा है इससे रिलेटेड फैक्ट्स भी उतने ही इंटरेस्टिंग हैं। चलिए एक एग्जाम्पल के साथ आपको समझाते हैं। मान लीजिए कल सुबह आपका एक टेस्ट है, तो जनरली हम में से ज़्यादा लोग क्या करते हैं, पूरी रात एक आउल की तरह जाग के पढ़ने की ठान लेते हैं। हम सोचते हैं कि एक भी सेकंड को हम ज़ाया ना करें और टेस्ट तक हम कंटिन्यूसली पढ़ते रहें।
क्या इस चीज़ को करने से हमें एफिशिएंट रिजल्ट्स मिलते हैं? स्टडी के मुताबिक ये साबित हुआ है कि जब हम बिना सोए कोई भी चीज़ को लंबे समय तक पढ़ते हैं तो 50 परसेंट ऑफ़ द चीज़ें हम भूल जाते हैं, क्योंकि हमारे ब्रेन को इंफॉर्मेशन स्टोर करने के लिए भी थोड़ा सा टाइम चाहिए। अगर हम बिना स्लीप टाइम के कंटिन्यूसली पढ़ते जाते हैं तो हम अपने ब्रेन को इंफॉर्मेशन से ओवरलोड कर देते हैं, जिस वजह से वो आधी चीज़ें स्टोर नहीं करता है। तो ये तरीका अपनाना काफ़ी गलत है। तो सही तरीका कौन सा है? स्टडी, स्लीप और स्टडी का। ये देख सकते हैं हम स्टडी, स्लीप और स्टडी का एक सैंडविच बना हुआ है, जिसको हम कहते हैं स्लीप सैंडविच। इसमें जब भी हम कोई चीज़ पढ़ते हैं और उसके बाद हम जब भी सोने जाते हैं तो हमारा जो सबकॉन्शियस माइंड है वो रेस्ट कर रहा होता है, लेकिन जो हमारा अनकॉन्शियस माइंड है वो हमारी पढ़ी हुई चीज़ों को स्टोर कर रहा होता है। इसके वजह से जब भी हम वापस से उठ के फ्रेशली पढ़ना शुरू करते हैं तो हमारी पहले पढ़ी हुई चीज़ें हमें याद रहती हैं। इस केस में our brain retains much of the information which we have learn. तो ये तरीका अपनाना करेक्ट है। तो बढ़ते हैं हमारे थर्ड ट्रिक की ओर, जो कि है keep yourself hydrated. Keeping yourself hydrated का मतलब है तुरंत तुरंत वाटर का या कोई भी दूसरे लिक्विड का इंटेक करते रहना। इस चीज़ का हमारे स्टडीज़ पे, हमारे लर्निंग प्रोसेस पे क्या इम्पैक्ट पड़ता है, वाटर का हमारे ब्रेन पे कैसा रिलेशन होता है, वो हमारी कंसंट्रेशन को इंक्रीज करता है, कॉग्निशन को इंक्रीज करता है और हमारी ब्रेन की गुड फंक्शनिंग को सपोर्ट करता है। इन चीज़ों की वजह से हमारी फोकसिंग एबिलिटी बढ़ती है और हम लर्निंग को एनहेंस कर सकते हैं। Regular intake of water during learning helps us to grasp information, store new memories and solve more complicated problems. According to a study carried out, it was found that college students जिन्होंने वाटर इंटेक किया था अपने एग्जाम के टाइम पे, उनके ग्रेड्स में 10% राइज पाया गया और ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। ट्रिक फोर, वेरिएशंस। वेरिएशन से हम क्या समझते हैं? ये काफ़ी सिंपल छोटी छोटी चीज़ें होती हैं, छोटी छोटी मॉडिफिकेशन जो हम अपने डेली रूटीन में ला सकते हैं। Change your routine to cut short the time. अगर हम हमारे डेली रूटीन को थोड़ा सा चेंज करें तो हम हमारे लर्निंग के टाइम को कट कर सकते हैं। ये हम कैसे कर सकते हैं? Variation in the study material. अगर हम एक ही चीज़ से पढ़ने के बजाय काफ़ी सारे ऑप्शंस को देखें तो हमारे लर्निंग की एबिलिटी बढ़ जाती है और हमें कम टाइम लगता है। हम books, laptops, flash cards, diagrams या फिर और भी कई तरीकों से पढ़ सकते हैं। ये एक तरीका है वेरिएशन लाने का।
दूसरा तरीका है मॉडिफिकेशंस इन प्रैक्टिस का। कोई भी चीज़ अगर हम परफॉर्म करते हैं तो हमें खुद की परफॉर्मेंस को चैलेंज करना चाहिए नए मेथड्स को ट्राई करते हुए। मान लीजिए आप एक आर्टिस्ट हो और आपको स्केच बनाना अच्छा लगता है। आपको रोज़ अलग अलग एंगल से स्केचेस बनाने की प्रैक्टिस करनी चाहिए। इस चीज़ से हमारे दिमाग को हम ऐसे ट्रेन करते हैं कि वो अलग अलग चीज़ों को अडेप्ट कर ले और वो काफ़ी शार्प हो जाता है। इसी के साथ हम अपने लास्ट ट्रिक पे आते हैं, जो कि है रिवॉर्ड योरसेल्फ। रिवॉर्ड्स ऐसी चीज़ें होती हैं जो हमें हर मोड पे कोई भी काम करने के लिए मोटिवेट करती हैं। अगर हमें किसी भी काम को करने के लिए कोई रिवॉर्ड मिल रहा होता है तो हम उसको ज़्यादा जल्दी और एफिशिएंटली करने की टेंडेंसी रखते हैं। तो देखते हैं इसके क्या स्टेप्स होते हैं। पहले हमें खुद के लिए स्टडी गोल्स सेट करने हैं। नेक्स्ट हमें अपने आप के साथ एक डील करनी है कि अगर हमने उन गोल्स को अकम्प्लिश कर लिया तो हम अपने आप को कोई एक रिवॉर्ड देंगे, चाहे वो कोई छोटी से छोटी चीज़ हो जैसे कि एक टॉफ़ी या फिर कोई बड़ी से बड़ी चीज़ हो जैसे कि एक नेटफ्लिक्स की सीरीज़ देखना। स्टडीज़ ये शो करती हैं कि जब जब स्टूडेंट्स अपने आप को कोई भी रिवॉर्ड देने के तरीके से लर्न करते हैं तो वो उस चीज़ को जल्दी से फिनिश करने की और ज़्यादा एफिशिएंटली उस चीज़ को ख़त्म करने की कैपेसिटी रखते हैं। और ये भी पाया गया है कि जितना ज़्यादा हम अपने आप को रिवॉर्ड करेंगे उतना ही ज़्यादा एफिशिएंटली हमारा काम होगा। तो ये एक काइंड ऑफ ब्रेन हैक है। तो यही थी हमारी पाँच ट्रिक्स जिससे हमारी लर्निंग फास्टर और ईजियर बन जाती हैं। आई होप कि आप लोगों को ये सारी ट्रिक्स पसंद आई होंगी और आप जल्द से जल्द इन ट्रिक्स को अपने लर्निंग में इम्प्लीमेंट करिए और जो भी रिजल्ट्स आए हमारे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर लिखिएगा। Thank you for watching. Further videos के लिए स्किल बस के साथ जुड़े रहें।